हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. आज इस वीडियो में मैं आपको जितने भी प्लांट दिखाऊंगा वे सभी इंडोर shade loveing प्लांट होते हैं, लेकिन कोई भी प्लांट फुली इंडोर नहीं होता। इसलिए अगर आप किसी भी प्लांट को हफ्ते या दस दिन के लिए इंडोर रखते हैं तो उतने ही दिन के लिए उस प्लांट को आउटडोर भी रखें और उसकी जगह पर दूसरा प्लांट इंडोर रखें। इन सभी प्लांट को नासा ने सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देने वाली प्लांट्स की सूची में रखा है, इसलिए indoor plants को आपको अपने घर और गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इस सभी प्लांट हवा से 80 परसेंट तक अशुद्धियों को साफ़ करते हैं, जिससे हमारी घर की हवा स्वच्छ और साफ़ बनी रहती है। स्वच्छ हवा में नमी रहती है, जिससे हमारे घर का वातावरण भी ठंडा बना रहता है। तो चलिए प्लांट्स के बारे में जान लेते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है चाइना डॉल। देख सकते हैं ये प्लांट देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। इसकी पत्तियां बहुत ही शाइनी होती हैं। ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट काफ़ी रेयर है, काफ़ी कम नर्सरीज में देखने को मिलता है, इसलिए ये प्लांट फ़िलहाल काफ़ी महंगा मिलता है। ये प्लांट 200 से 400 के बीच में मिलता है। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है मॉन्स्टेरा। ये प्लांट भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है, कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट 100 से 200 के बीच में मिलता है। इसकी जो वेरीगेटेड वेराइटी होती है वो काफ़ी रेयर होती है, वो थोड़ी महंगी मिलती हैं, लेकिन ये वाला प्लांट आपको 100 से 200 में ईजिली मिल जाता है। देख सकते हैं ये छोटे से पॉट में लगा हुआ है और बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। ये इंडोर भी बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। इस लिस्ट में तीसरा प्लांट है चाइनीज़ एवरग्रीन एग्लोनिमा। देख सकते हैं ये प्लांट देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, काफ़ी कलरफुल प्लांट होते हैं। पत्तों का शेप और साइज़ भी डिफरेंट रहता है। ये प्लांट बहुत ही ईजिली डिवाइड भी हो जाते हैं। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट थोड़े से महंगे मिलते हैं, ये आपको 200 से 400 की रेंज में मिलेंगे। इन प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ड्रेसिना। ये प्लांट भी बहुत ही सुंदर लगते हैं, कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाते हैं, काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। ये प्लांट आपको नर्सरी में 50 से 70 रुपीज़ में ईजिली मिल जाते हैं। ये भी काफ़ी सारे कलर में आते हैं, गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए बढ़िया प्लांट होते हैं, काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। इसे विक्टोरिया प्लांट कहते हैं। ये भी एक ड्रेसिना की वैरायटी होती है। ये भी 50 से 70 रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है फिग। ये भी इंडोर बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। इसकी पत्तियाँ काफ़ी बड़ी रहती हैं। देख सकते हैं ये पॉट में लगा हुआ है। ये छोटे से पॉट में भी बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। इसे आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट भी थोड़ा सा महँगा मिलता है। ये प्लांट आपको 200 से 400 की रेंज में मिलेगा। लेकिन ये प्लांट देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। इसकी पत्तियाँ बहुत ही शाइनी होती हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है शफलेरा। ये भी बहुत ही सुंदर लगता है। इसकी वेरीगेटेड वेराइटी भी आती है। इसे भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट आपको 50 से 70 रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। ये काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं और लगभग सभी वेराइटी देखने में बहुत ही सुंदर लगती हैं। इसकी वेरीगेटेड वेराइटी है। देख सकते हैं पॉली बैग में लगे हुए हैं। इस तरह के प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है डेफिनबेकिया। ये भी इंडोर बहुत ही अच्छे से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। काफ़ी कलरफुल वेराइटीज़ में ये आते हैं। कटिंग से भी ईजिली ग्रो हो जाते हैं। कटिंग का रिजल्ट बारिश में बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। ये एक प्लांट से सैकड़ों प्लांट बन जाते हैं। बात करें प्राइस की तो इनका प्राइस फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट होता है। जितनी रेयर वेराइटी आप लेते हैं, उतना ज़्यादा आपको पे करना पड़ता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है फाइलोडेंड्रॉन। ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, इंडोर बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। देख सकते हैं ये काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। इस तरह से पॉट में लगा हुआ ये प्लांट हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। ये प्लांट कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाते हैं। इसकी कुछ वेराइटी स्लो ग्रोइंग होती हैं, जैसे कि ये वाली, जबकि कुछ वेराइटी काफ़ी फास्ट ग्रोइंग होती हैं, जैसे कि ये, इसे फाइलोडेंड्रॉन ऑक्सीकार्डियम कहते हैं। ये बहुत ही फास्ट ग्रोइंग होती हैं। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट हंड्रेड से टू हंड्रेड में ईजिली मिल जाता है। ये प्लांट हैंगिंग बास्केट में भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है फर्न। इसकी भी हैंगिंग बास्केट बहुत ही सुंदर लगती है। ये प्लांट इंडोर भी बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट फोर्टी से हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। ये काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। ये प्लांट भी देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। यह बर्ड नेस्ट फर्न, ये भी फर्न की एक वेराइटी है और बहुत ही सुंदर लगती है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है मनी प्लांट। ये भी बहुत ही सुंदर प्लांट होता है, काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है। कटिंग से भी बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। इसकी जो कॉमन वेराइटी होती है वो तो बीस से तीस रुपए में ईजिली मिल जाता है, लेकिन ये वेराइटीज़ काफ़ी कम नर्सरीज में देखने को मिलती हैं। इसकी इस वेराइटी को एंजॉय पोथोस कहते हैं और ये है मार्बल क्वीन मनी प्लांट। देख सकते हैं दोनों ही देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। यह नियॉन पोथोस, ये सभी काफ़ी महंगे मिलते हैं। इनका प्राइस हंड्रेड से टू हंड्रेड में स्टार्ट होता है। इसका छोटा प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में भी मिल जाता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है सिंगोनियम। ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, सालों साल आपके गार्डन में रहने वाला प्लांट होता है। ये तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। बात करें प्राइस की तो इसका एक प्लांट फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस प्लांट को आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। ये इंडोर भी बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। इसकी जो कॉमन वेराइटी होती है वो तो दस से बीस रुपये में ईजिली मिल जाता है। ये काफ़ी कम नर्सरीज में देखने को मिलती है और इसका प्राइस फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ होता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है सेंसेवेरिया। ये बहुत ही हार्डी इंडोर प्लांट होता है। कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है। ये बहुत ही तेज़ी से प्रोपोगेट होने वाला प्लांट होता है। देख सकते हैं सभी वेराइटीज़ देखने में बहुत ही सुंदर लगती हैं। ये प्लांट काफ़ी दिनों तक इंडोर भी चल जाता है। इस प्लांट को आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इसका एक प्लांट फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। इंडोर अच्छे से ग्रो करता है। कटिंग से भी आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। कटिंग का रिजल्ट बारिश में अच्छा देखने को मिलता है। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। बात करें प्राइस की तो इसका एक प्लांट फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है स्पाइडर। ये भी बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। सालों साल आपके गार्डन में रहने वाला होता है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं और बहुत ही तेज़ी से प्रोपोगेट होने वाला प्लांट होता है। इसका एक प्लांट ट्वेंटी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है एरिका पाम। ये प्लांट देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। घर को सजाने के लिए बढ़िया प्लांट होता है। बात करें प्राइस की तो इसका एक छोटा प्लांट हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इस लिस्ट में अगला प्लांट है फाइकस। ये भी बहुत ही हार्डी होता है। कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है। कटिंग का रिजल्ट बारिश में अच्छा देखने को मिलता है। बात करें प्राइस की तो इसका एक छोटा प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। ये इंडोर भी बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है रबर प्लांट। ये भी बहुत ही बढ़िया इंडोर प्लांट होता है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ और कलर में देखने को मिलता है। ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। इसका छोटा प्लांट हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इस लिस्ट में अगला प्लांट है क्रोटॉन। ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। कटिंग से ग्रो हो जाता है। इसका छोटा प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। ये प्लांट इंडोर भी बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। गार्डन में कलर ऐड करने के लिए भी बढ़िया प्लांट होता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है पीस लिली। ये पीस लिली की वेरिकेटेड वैरायटी है। इस समय पीस लिली में काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग आ रही है। इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इसकी नॉर्मल वेराइटी फिफ्टी रुपीज़ में इसलिए मिल जाती है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है लेडी पाम। ये भी घर को सजाने के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, इंडोर अच्छे से ग्रो होता है। बात करें प्राइस की तो उसका एक छोटा प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है लकी बैम्बू। ये भी घर को सजाने के लिए बढ़िया होता है। इसका भी छोटा प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाता है। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।